वर्ग पाँच क्लास के बच्चों, आज हम लोग तीसरा पाठ संज्ञा शब्द का अभ्यास बनाएँगे। बच्चों, याद होगा जिस दिन पढ़ाए थे, अंतिम स्वर के अनुसार शब्द को छांटना है। जैसे आकारांत शब्द में ऊपर जो दिए गए हैं उसमें का नयन होगा और नर होगा। दूसरा जो उकारांत है इसमें रेणु और साधु होगा। तीसरा जो आकारांत शब्द है, आकारांत में सीता और प्रभा होगा। ऋकारांत में पितृ और भ्रातृ होगा। हर्षई इकारांत में मति और मुनि होगा। दूसरा प्रश्न है, सही शब्द को पहचानना। इसमें दिया हुआ है आकारांत। आकारांत में हमने ज्ञान के नीचे अंडरलाइन कर दिया है, इसका आंसर यही होगा। उसी तरह ख में लता होगा, ग में मति होगा, घ में पितृ होगा, अंग में मही होगा और व्यंजनांत में मनस होगा। बच्चों, इसी तरह असंबद्ध शब्द को पहचानना है। तीसरा प्रश्न है, इसमें क का आंसर पितृ होगा, ख का आंसर मनस होगा, ग का आंसर गज होगा, घ का आंसर तनु होगा, अंग का आंसर वधु होगा और च का आंसर गृह होगा। इसी तरह चौथा में प्रत्येक प्रकार के तीन तीन शब्द को लिखना है। ऐसे आपकी पुस्तक में दिए गए हैं, फिर भी मैं लिख देता हूँ। आकारांत में नयन, नर और बालक। इसी तरह इकारांत में मुनि, कवि, हरि। उसके बाद इकारांत में नारी, नदी, कुमारी। व्यंजनांत में मनस, तेजस, राजन। पांचवा हम लोग आता है भिन्न संयुक्त व्यंजन वाले शब्द को पहचानना है। इसमें जैसे क में दिया हुआ है तर्क, नक्र और चक्र। तो बच्चों देखने से ही पता लगता है कि इसमें नक्र और चक्र एक प्रकार के हैं और तर्क जो होगा, जो इसमें का डिफरेंट वर्ड हो रहा है। तो क का आंसर तर्क होगा। उसी तरह ख में दर्प होगा, जो जिसके नीचे हम अंडरलाइन कर दिए हैं। ग में शुष्क होगा, घ में अत्र होगा, अंग में दर्भ होगा और च में उत्क होगा। क्योंकि बाकी सब जो है सो एक तरह के दिखाई देते हैं और ये सब अलग अलग दिखाई देते हैं। तो बच्चों, यह आपके तीसरे पाठ का अभ्यास आज समाप्त हो गया। इसको आप लोग अपने कॉपी पर, जिसको फेयर कहते हैं, अच्छे से फेयर कर लीजिएगा। जब स्कूल शुरू होगा, उस समय हम लोग इसको इस अभ्यास को आपको चेक करेंगे और बताएँगे। Thank you.